अपने हजबन के होते हुए एक लड़की ने एक बिजनेसमैन के साथ अफेर किया वो उसे ऐसा रासा दिखा दिए जहाँ पर सिर्फ डिस्ट्रक्शन था क्या बिजनेसमैन इससे उभर पाएगा या हम आज के हमारी मुवी तो हुमन कॉंट्राइट ये 2008 की एक हॉलिवड मुवी में देखेंगे आदमी को जो चीज करनी चाहिए उसे छोड़कर अगरों किसी और चीज के बीचे बागे तो इसके इफेक्ट क्या हो सकते है या हम इस मुवी में देखेंगे अगर आपको वीडियो अचा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा और बिना खिजिदरी के एक्षपेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती हम हमारे में क्यरेक्टर जूलियन को देखते हैं जूलियन आज एक लड़की से मिला था उसका नाम था माइकल माइकल एक फ्री स्पिरिट थी उसे जो अच्छा लगता था कि सारी चीज़े वो कर डाल दी थी जूलियन एक बिजनेसमैन है तो उसे रूल्स के साथ चलना पड़ता है इन दोनों के बाद आगे बड़बाती उससे पहले जूलियन की गल्फरेंड यहाँ पर पहुझ के जूलियन आज माइकल से फर्स टाइम मिला था और फिर भी उसे बहुत ही अमेजिंग लगी उसके जाने के बाद जूलियन अपने गल्फरेंड के साथ इंटिमेट होता है रात में अचानक से उसे बहुत ही बुरा सबना आया इस वज़े से वो अपनी गल्फरेंड को जाने के लिए कहता है आज कल वो बहुत ही अकेला था क्योंकि अभी अभी उसकी वाइफ ने उससे डिवास लिया है गर में डिवास के वेपर्स पड़े हुए है इसे उसने अब तक साइन नहीं किया नेक्स डे जूलियन के बहुत इंपोर्टन मिटिंग थी इस मिट्डि में उनके क्लाइंट्स उसे गहते हैं कि अगर हमने आपको हायर किया तो आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट होगा उन्हें अपनी कंपनी के लिए बेस मार्केटिंग प्लान चाहिए था तो इस वज़े से और एक फर्म को जाकर हो मिलने वाले थे जिनका वर्क अच्छा होगा उन्हें पुरा कंट्रेट मिल जाएका जुलियन और सके कली इस सारी कंडिशन मान लेते हैं बहुत ही खुश थे और confident भी थे कि ये कंट्रेट उन्हें ही मिलेगा अब उन्हें सिर्फ सही से काम करना है और कोई भी ट्रबल क्रेट नहीं करना जुलियन के बॉस ने उससे बात किये वो company छोड़कर जाने वाले थे पर इसके लिए उन्हें बहुत पैसे मिले थे वो जुलियन से कहते हैं अब कोई भी ट्रबल क्रेट मत करना वो उन्हें पता था कि जुलियन का डिवास हो रहा है तो बॉस ने कहा थोड़े दिनों के लिए इसे पॉस्पॉन कर देना जुलियन भी इस बात को मान जाता है रात में अपने सारे कलीस को लेकर वो पार्टी करने के लिए गया वो सबको कहता है कि जहाँ पर भी मैं काम करूँगा तुम सब मेरे साथ ही आओगे जुलियन के फ्रेंड्स में उसका लॉयर फ्रेंड भी था जो हमेशा उसे हेल्प करता था जुलियन के वाइफ ने डिवास पेपर्स भेजे है ये बात भी उसे पता थी वो जुलियन के लिए सारी चीज़ों को हैंडल कर सकता था पार्टी के बात जुलियन अपनी मदर के पास आया वो मदर को इतना जादा विजिट नहीं करता तो मदर को ये बात अच्छी नहीं लगती मदर ने कहा कि मैंने तुम्हारे बच्पन के रूम की सारी चीज़े निकाल ली है जैसे तुमने मुझे प्रॉमिस किया था तुम्हे रूम पेंट करना पड़ेगा जुलियन कहता है कि मैं एक आदमी को भेज दूँगा उसकी मदर इस बात पर गुस्सा होगी कहती है तुम हमेशा अपने पेसो का रोब नहीं जार सकते अपनी फैमिली को भी तुमें टाइम देना चाहिए एक्चुल में जुलियन की बच्वन में कुछ बुरा हुआ था इसी वज़े से एक काम वो नहीं करना चाहता था इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा एक रात काम से वापस आते हो जुलियन को फिर से माइकल दीखी उसका पीछा करता है एक ओपन टेटर में अपने फ्रेंड्स के साथ मूवी देख रही थी तो जुलियन भी उसके पास जाकर बेट गया माइकल को उसे देखकर बहुत अच्छा लगा फिल्म फ्रांकस्टाइन थी है इसके बारे में बात करते हो है माइकल जुलियन से गहती है फ्रांकस्टाइन ने अपना खुद का मॉंस्टर क्रेट किया था जब उसने आएने में देखा तो खुद डर गया जुलियन इस बात पर सोचने लगता है अचानक से यहाँ पर माइकल का एक्स बाइफरेंड आ गया उसके साथ जगडने लग गया उसे मारने भी वाला था तब ही जुलियन जो उसे उसे पंच कर देता है टाक्सी में बैठा कर उसे घर पेश दिया जुलियन ने बुचा कि वो था कौन कि तुम्हारा एक्स बाइफरेंड था माइकल ने कहा कि ऐसा ही कुछ जुलियन के हाथ पर जोट आई थी तो माइकल उसके साथ घर आई उसे मलमबटी कर देती है जुलियन के घर में उसने एक बन रूम देखी जिससे खोलने के लिए पासवाट की जरूरत थी माइकल इसके बारे में उसे पूछती है पर जुलियन उसे कुछ भी नहीं बताता माइकल बुचती है कि क्या ये डाक रूम है तुम्हारा कैमेरा निकालो मेरी फोटोज निकालना माइकल ने कपड़े निकाले तो जुलियन उसके हाथ पर बहुत सारे कट्स देखता है जब वो छोटी थी तो उसके घर पर बहुत सारे प्रॉलम्स थे उसके मदर और फादर उसे मारा करते थे तो इसी वज़े से खुद को कट करने की आदद उसे पढ़ गी अब बहुत सालों से उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया यह सब बताने के बाद माइकल यहां से जाने लग गई जुलियन जाता था कि वो रूख जाया और माइकल चली जाती है अगली दिन ओफिस में जुलियन से मिलने के लिए उसका लॉयर लैरी आया रस गयता है कल रात किसी के साथ तुमने फाइट किये थी वाद में एक इमिग्रेंट है और कोई भी ट्रवल नहीं जाता तो इस वज़े से केस चला जाएगा और उसे केरफूल रहने के लिए गयता है एक दिन जुलियन जब उन्हीं मदर के रूप मेंट करने के लिए आया हुआ था तो अपनी सिस्टर को नूटिस करता है राद में जबें मिलें तो माइकल ने उसे अपनी गाड़ी में बेटने के लिए कहा गाड़ी में बिठा कर उसके आग पर पट्टी बांद देती है फिर उसकी ड्राइवर लड़की कोस ने आगे बुला लिया वो माइकल को किस करने लग गई थी माइकल ने जब पट्टी खोली तो बहुत ज़ादा गुश्सा हो गया वो निकल रहा था पर बाहर बहुत बारीश थी तो माइकल ने उसे अंदर आने के लिए कहा जिलेन फिर गुश्य में माइकल के साथ इंटिमेट हो जाता है माइकल उसे पुछती है कि लाइफ में कभी भी तुमने किसे से प्यार किया है जिलेन कहता है कि हा किया है माइकल ने पुछा कि तुम्हारे डाक रूम का पास्टोर उसकी पास था जिलेन कहता है कि नहीं माइकल को जुलियन के लिए बुरा लगा क्योंकि उसे कोई भी अब तक समझ नहीं पाया इस रिलेशेंशिप में उस जुलियन के बारे में सब कुछ जानना चाहती थी अगली सुबा माइकल ने जुलियन को गिवट भेजा एक गिवट देखकर उसे बहुत अच्छा रखता है उसके कोवर कर भी नोटिस करती है कि जुलियन को एक गिवट देखकर जितनी खुशी हुए इतनी कभी भी भी नहीं होती जुलियन फिर ब्यूटिफुल से फूल लेकर माइकल की काम पर उसे मिलने के लिए अरहा है माइकल की असिस्टन ने कहा कि आज उसका एग्जिबिशन है तो तुम्हें वही पर मिलेगी एग्जिबिशन में जाकर जुलियन ने देखा तो माइकल किसी और को किस कर रही थी उसे पूँछता है क्यों था कोन मारिकल कहیتी के हम बाद में बात करते हैं में तुम्हें सब को समझा दूँगी पर जुलियन को अभी बात करनी थी वो उसे शाम जगाव पर लेकर गए और कह mówią ति कि हूँ मेरा हस्बंड था में तुम्हें सब कुछ बताना चाहती थी पर तुम्हें सही तरीके से सुनना पड़ेगा मेरे हस्बन को हमारे बार में पता है हमें एक अलग टाइप की रिलेशनशिप है जिसमें यह सब अलावड है ये बात जुलियन को हज़ब नहीं होती वो गुस्ता हो गया और यहां से चला जाता है रात में जब जुलियन अपनी मदर की घर पर आया तो सिस्टर का हस्बन सिस्टर को मार रहा था जुलियन इस वर बहुत जादा गुस्ता हो जाता है और हस्बन को उसने बहुत मारा जुलियन ने अपनी सिस्टर से कहा मैं तुम्हें प्रॉमिस किया था अपनी सिस्टर को बहुत सपोर्ट करता है इसके बाद जुलियन को पुलिस लेकर गए थे उसका लॉयर उसे छुड़ा लेता है लॉयर ने जुलियन को समझाया तुमारी सिस्टर का हस्बन डारेकली कोमा में चला गया था अगर उसे जल जाता है तो कोई भी प्रावलम नहीं होगा हम सब कुछ चीज़े मैनेज कर लेंगे जुलियन के बॉस ने उसे बहुत डाटा तुमें कमपनी के बार में सोचना चाहिए तुमारी इन सब चीजों की वज़े से डील हमारे हाद से चाह सकती है अगली दिन माइकल जुलियन के काम पर उसे मिलने के लिए आई पर जुलियन सेकुरिटी गार्ड की मदद से उसे बाहर निकल वा देता है माइकल की वज़े से जुलियन बहुत ही डिस्टब हो गया था अपनी कोवर करके साथ भी अच्छी बात नहीं करता रात में माइकल जुलियन से मिलने के लिए उसके घर पर आई उसे कहती है मैं और मेरे हजबन में एक अजीब तरीके से अरेंजमेंट है हम एक दुसरे को पान करनी रखते है हम दोनों खुश रहना चाते है हम दोनों जब एक साथ है तो इक दुसरे की लाइफ बिटर बना सकते है तुम मुझे पाना डिजर्व करते हो और मैं भी तुम्हें अपनी लाइफ में चाती हो मैं तुमसे प्यार करूंगी पर सोसाइटी चीज तरीके से चाती है वैसे नहीं वो अपनी रिलेशनशिप को कोई भी लेबल नहीं देना चाती थी इसके बाद दुनों इंडिमेट हो गए जैसे भी सिच्योजन थी ये जुलियन ने एकसेप्ट कर ली थी एक रात माइकल जुलियन को एक बहुत ही अच्छी से डेट पर लेकर गए उसे बुचती है लाइफ में तुम खुश कग होते हो या तुम्हारा काम तुमें अच्छा लगता है जुलियन ने कहा कि इसे पैसे आ जाते है उसे बाकी चीज़ों के बारे में ज़्यादा पता नहीं है माइकल के साथ होना उसे बहुत अच्छा लगता है अगले दिन ऑफिस में उसका लॉयर लाइरी जुलियन से मिलने के लिए उसके नेफियोजेगरा को बहुत अच्छी लगी थी जुलियन की सिस्टर ने कहा कि मेरा आजबन ठीक हो चुका है उसके साथ रहना चाते थी जुलियन ने कहा कि फिर से हो तुम्हें बहुत मारेगा इस तरीके की environment में तुम्हें बच्चों को नहीं रख सकती मदर को लग रहा था कि sister को उसके husband के पास वापस जाना चाहिए पर इस बात पर जुलियन और मदर में जगड़ा हो जाता है जुलियन को डिस्टब देखकर माइकल नहीं से का तुम अब पेन में हो पर तुम्हें इसको लेकर बात करनी चाहिए जो भी रास खोलने से तुम टर रहे हो यह तुम्हें खोल देने चाहिए इससे तुम एक better person बनोगे इसके बाद थोड़ा टाइम गुजर जाता है एक रास जुलियन को बहुत ही अकेला लग रहा था वो माइकल से मिलना जाता था पर माइकल अपने हस्बन के साथ बीजी थी उससे मिलने की जित करता है पर माइकल उससे मिलती नहीं वो फिर आत में किसी और लड़की के साथ इंटिमेट हो गया माइकल उससे call करने की कोशिश करती है पर उसका call नहीं उठाता सुबा वो उससे मिलने के लिए आई तो जुलियन के साथ किसी और लड़की को नोटिस करती है इस बात पर वो गुस्सा होगी कहती है तुम ऐसा कर कैसे सकते हो जुलियन ने कहा कि तुम भी तुमारे हस्बन के साथ हो अगर हम इसी टाइप के रिलेशन्शिप में है तो मैं भी किसी के साथ भी हो सकता हो माइकल ने कहा कि हमारे हस्बन वाइफ के बीच में कुछ भी हो फिर भी ट्रांसपरेंसी है जुलियन उसे अपने रूम का पासवर्ड भी नहीं देता जुलियन और भी जादा गुस्सा हो गया और माइकल को बहुत बुरी-बुरी चीज़ी गहता है माइकल उसे स्लैप कर देती है जुलियन ने भी गुस्से में उसे slap किया तो directly नीचे गिर गई उसे जरा चोट आ गए थी माइकल डिस्टब होकर एक pain लेकर खुद को hurt कर देती है उसे जुलियन होस्पिटल में लेकर गया जब सारी situation के बारे में माइकल के husband को पता चला तो जुलियन को धमकी देता है कि फिर से कभी भी उसके पास मत आना थोड़े दिनों बाद जुलियन माइकल के घर पर आया उसके husband से यह था है last time मैं उसे मिलना चाता हूँ husband ने उसे मिलने के लिए allow कर दिया जुलियन ने माइकल को अपनी safe का password दे दिया एक लिटर वो माइकल को देगर गया था जिसमें लिखा था तुम एक ही person हो जिसके पास एक combination है मैंने life में सही कलाच जो भी किया है यह सारा collection तुम्हें यहां मिल जाएगा अब जैसा माइकल ने उसे कहा था कि जिन चीजों से तुम डरते हो इन्हें तुम्हें face करना चाहिए तो यही करने के लिए अपनी मदर के पास उपहुचा वो सेगा था कि जब मैं छोटा था तब तुमने suicide करने का क्यों try किया था गयास लिग में उसकी मदर मरने वाली थी पर जुलेन ने अपनी मदर को बचा लिया था सब लोगों कुनों ने का के सिर्फ ए एकसिटरंट था वे जुलेन की मदर suicide करने वाली थी मदर ही single parent थी तो इस वज़े से उसे बहुत pressure आता था उसने जो भी किया था इस वज़े से अपने आपको बहुत ही बुरा मानती है एक दूसरे को माफ करकर बहुत रोते है इनकी relationship फिर से बहुत strong हो गई थी जुलिया नमसे कहता है हमेशा मैं लाइफ में चीजों से भागता रहू जो मुझे करना चाहिए मैंने कभी भी नहीं किया उसे हमेशा से interest सिर्फ photography में था वो सिर्फ पैसों के लिए अपना job कर रहा था पर अब उसने सब को छोड़ दिया है पैसे उसके पास बहुत थे तो अपने passion को follow करता है जो चीज सही है यही चीज़ वो अब करने वाला है माइकल के उसके life में आने के बाद वो बरबाब भी हुआ उसे उबर भी गया उसी जीने की सही रहा दिखा कर जाती है इसे के साथ यह movie एंड होती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीज़ेगा यह बहुत सारी movies लिकर आत रहतो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीज़े और bell notification icon दाने मत भूलेगा हमेरे से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आवका खैल रखिये